Tips to remove vastu dosh. अक्सर लोगों की शिकायत होती है कि वे बहुत मेहनत करके पैसा कमाते हैं, लेकिन ये पैसा उनके पास ज़्यादा दिन तक नहीं टिक पाता है। यदि आपके साथ भी ऐसा होता है तो इन बातों का रखें ध्यान। एक, इस दिशा में रखें तिजोरी। vastu shastra के अनुसार घर के उत्तरी हिस्से में कुबेर का निवास माना जाता है, इसलिए तिजोरी रखने का कमरा भी उत्तर दिशा में होना श्रेष्ठ माना जाता है। इसके अलावा यदि आप अलमारी में धन रखते हैं तो उसके मध्य या ऊपरी में भाग में रखें, निचले हिस्से में न रखें। दो, तिजोरी में स्थापित करें ये चीजें। vastu के अनुसार तिजोरी में शुभ यंत्र जैसे व्यापार वृद्धि यंत्र, महालक्ष्मी यंत्र, बीसा यंत्र रखना शुभ होता है। इससे घर की तिजोरी कभी खाली नहीं होती है। तीन, मां लक्ष्मी और कुबेर की मूर्ति स्थापित करें। यदि लाख कोशिशों के बावजूद घर में पैसा नहीं रुक रहा है तो पूजा घर में धन की देवी लक्ष्मी और कुबेर देव की मूर्ति स्थापित करें। साथ ही इनकी नियमित पूजा करें। इस उपाय को करने से घर में कभी रुपए पैसों की कमी नहीं होगी। चार, जूठे बर्तन न रखें। अक्सर लोग रात में खाना खाने के बाद जूठे बर्तन ऐसे ही रसोई घर में छोड़ देते हैं और सुबह उठकर साफ करते हैं। vastu के अनुसार ऐसा करना अशुभ माना जाता है। जिन घर घरों में रात के समय जूठे बर्तन छोड़ दिए जाते हैं वहां मां लक्ष्मी कभी नहीं टिकती है, इसलिए रात में बर्तन धुल कर हो सोए। पांच, घर को हमेशा साफ रखें। कहा जाता है कि जिन घरों में गंदगी होती है वहां पर लक्ष्मी कभी निवास नहीं करती है, इसलिए हमेशा घर को साफ सुथरा रखें। इस बात का भी ध्यान रखें कि घर की पूर्व उत्तर दिशा में कभी कूड़ा कचरा नहीं रखना चाहिए। इस दिशा को मंदिर का स्थान माना गया है। छह, घर में रखें दक्षिणवर्ती शंख रखें। यदि आप धन संबंधित समस्याओं से परेशान हैं तो पूजा घर में दक्षिणावर्ती शंख रखें। साथ ही नियमित पूजा करने के दौरान शंख बजाएं। ऐसा करने से घर में मां लक्ष्मी का वास होता है और धन संबंधित परेशानी दूर होती है। सात, सूखे हुए फूल। vastu shastra के अनुसार पूजा घर में कभी भी सूखे हुए फूल या माला नहीं रखना चाहिए। सूखे हुए या बासी फूलों को तुरंत पूजा घर से हटा देना चाहिए। घर में बासी फूल माला रखने से मां लक्ष्मी नाराज हो जाती है और घर में दरिद्रता आती है।